सो अगर आपको भी एक ऐसा इयर बर्स जी है जिसमें कॉलिंग क्वालिटी काफी अच्छा है देखने के लिए मिले एंड बैटरी भी काफी ज्यादा चले तो यह वीडियो को इन तक जरूर देखिएगा सो अभी हमारे पास जो इयर बर्स है यह है नोईस बर्स वीएस वन जीरो टू ईलाइट इयर बर्स एंड कम्प्लीट इसी के बारे मिनी में इस वीडियो के बात करने वाले हैं Complete Unboxing and Review तो चलिए फटा-फट से वीडियो में हम आगे बढ़ते हैं न सबसे पहले इसको On-Box कर ले है in case तो इसको यहां से हम निकालते हैं एंड इसको फिलाल हम रखते हैं साइड में इसे के साथ बॉक्स के अंदर आगे और बात करें तो यहां पर देख सकते हो हमें कुछ एक्स्रा इयर टिप्स देखने के लिए बॉक्स के अंदर यहां पर हमें टाइप सी चार्जिंग केवल देखने के लिए मिलता है जिसका यूज करके हम इयर बर्ट को चार्ज कर सकते हैं चलिए फाइनली आते हम अपने इयर बर्ट पर तो सबसे पहले बात करते हैं इसके लूक्स और डिजाइन के बारे में तो यहा को अगर हम ओपन करते हैं कुछ इस तरीके से तो यहां पर देख सकते हो हमारे दोनों दिजाइन क dai क outra रिवह mिलना यहां पर देखने के लिए मिलता है indicator light देखने के लिए मिलता है यहां भी आपको chrome finishing देखने के लिए मिलता है जो कि इसके look को और काफी ज़्यादा enhance करता है and complete देख सकतो yearburst कुछ इस तरीके का हमें देखने के लिए मिलता है yearburst का भी looks and design है यहां पे काफी अच्छा देखने के लिए मिलता है and अगर एक बार yearburst को पहन के दिखा दो in-year fit कैसा देखने के लिए मिलता है and in-year look कैसा देखने के लिए मिलता है तो देख सकतो year में पहनने के बाद कुछ इस तरीके का complete जो है yearburst का look लुक देखने के लिए मिलेगा तो देखने में काफ़ी अच्छा लगता है और जो क्रोंग फिनिसिंग यहां पर देखने के लिए मिलता है यह जो है लुक को और काफ़ी ज्यादा एनेंस कर देता है तो अगर और जो इन यह लुक है यहां पर काफ़ी अच्छा आपको देख देखने के लिए मिलता है अगर आप एक बार केस एन एरबर्स को चार्ज कर लेते हो तो आप पचास गंटे तक यूज कर सकते हो एंड इसमें आपको फास चार्जिंग का सपोर्ट देखने के लिए मिलता है तो आप 10 मिनट तक चार्ज कर लेते हो तो आप 100 से 120 मिनट तक आप इसको use कर सकते हो, so battery के तो मामले में earbuds काफी अच्छा है अगर बात करें calling की, तो calling के भी मामले में earbuds यहाँ पर काफी अच्छा है क्योंकि यहाँ पर आपको quad mic देखने के लिए मिलता है with environmental noise cancellation यहाँ पर एक earbuds में आपको 2 mic देखने के लिए मिलता है तो इस हिसाब से यहाँ पर calling experience आपको काफी अच्छा देखने के लिए मिलेगा अब बात करें connectivity के बारे में तो यहाँ पर आपको Bluetooth version 5.3 देखने के लिए मिलता है जिसके वज़े से connectivity अगरा काफी अच्छा रहेगा काफी easily आपके smartphone यापके कोई भी device से connect हो जाएगा यहाँ पर आपको around 8-10 meter का range देखने के लिए मिलता है अगर आप open space में हैं तो अगर आप device से connect कर देते हैं तो आप 8-10 meter के दोरी तक आप इसका use कर सकते हैं अगर आप case को on करते हो तो आप pair नहीं कर सकते हो connect करने के लिए आपको जो earbuds को case से बाहर निकालना पड़ेगा उसके बाद जो आप अपने device से connect कर पाओगे वैसे तो earbuds में सभी features काफी important होते हैं लेकिन जो सबसे important होता है वो है sound quality तो यहाँ पे एक sound quality को अच्छा बनाने के लिए company ने दिया है 11 mm के drivers यह आप आपको 11 mm के drivers देखने के लिए मिल जाते हैं जिसके वैसे music को आप काफी अच्छा से enjoy कर सकते हो एक एक line जो काफी clearly आप सुन पाओगे so overall music experience इससे आपका काफी अच्छा होने वाला है लेकिन यहाँ पे आपको bass उतला अच्छा देखने के लिए नहीं मिलता है मैंने personally भी इसको टेस्ट किया है तो मेरे इसाफ से bass आप अच्छा देखने के लिए नहीं मिलता है आपको एक normal सा simple सा bass देखने के लिए मिलता है और अचानक से बारिस होने लगता है और इयर बर्स अगर थोड़ा बहुत गीला हो जाता है तो क्या इसमें कोई problem आ सकता है तो नहीं क्योंकि यहाँ पे IPX5 का water resistant rating देखने के लिए मिलता है जिसके वैसे अगर इयर बर्स ओड़ा बहुत पानी अगरे से गीला हो जाता है या फिर बारिस अगरे से गीला हो जाता है तो कोई भी issue कोई भी problem नहीं आने वाला है वस आपको एक चीज़ का ध्यान रखना है 30 minute से ज़्यादा पानी के अंदर use नहीं करना है बात करें तो इसमें आपको dedicated gaming mode भी देखने के लिए मिल जाता है जैसे कि यह complete touch control के थुरूँ आप इसको operate कर सकते हो complete आपे touch control देखने के लिए मिलता है तो किसी भी ear verse पे अगर आप 2 second तक प्रेस करके रखते हो बाकि इसमें आपको five color variant देखने के लिए मिल जाते हैं और पाचो यह colors काफ़ी अच्छे हैं बात करें क्या इस ear verse को खरीदना सही रहेगा क्या यह value for money है तो इसका launch price जो था वो था 899 रुपे और इसका regular price कई ना कई 999 से 1299 के बीच रहेगा तो बिल्कुल आप इसको purchase कर सकते हो अगर आप base को उतना ज़्यादा prefer नहीं करते हैं लेकिन अगर आपको base सुनना काफी पसंद है तो मैं इसको recommend नहीं करूँगा लेकिन अगर आप base को उतना prefer नहीं करते हो तो बिल्कुल आप इसको purchase कर सकते हो खरीच सकते हो and overall वी calling के मामले में ये ये अच्छा है and also battery backup के मामले में ये ये अच्छा है looks and design भी यहाँ पे काफी अच्छा देखने के लिए मिलता है यह वीडियो आपको पसंद आयोगा वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक किजेगा चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बाद में बेल आइकन जरूर प्रेस कीजिएगा ठीक है फ्रेड़ाइस टैंक यू जैहिंद